सो स्टुडेंट्स वेलकम हेयर अगेन आवाई चैनल जानकरी इत्माइसर थित अभिलाशी शर्माइक वारी तेर्ट अभी जानकरी लिए बहुत इंपरेंट जानकरी अकाउंटेंसी नार लेटेड लगातर तीस्ती वीडियो जडी की GST दे होते बेस्ट है तीस्ती वीडियो में GST की है एदी इंट्रोडक्शन देती डिटेल देविच फिर एदी जनल एंट्रीस की में हो दियाने उन्हों सेट आफ की में करीदा है एदी इक ब्रीफ दिस्क्रिप्शन इस तो पहला वाली वीडियो ते आए आज तो और इनाली गंप्लीट जनल दा पुशन है GST दे जल्दी जल्दी अपाइंक वरी थोड़ आजा रिव्यू सार्या नूं पता है इस चीज दे वारे के दो वीडियो देवी डिटेल जदस है मिनूं बारवर कहन दी जरूर्ट नहीं जो इसे क्लियर नहीं हो वीडियो देखना पड़ा ज़रूरी है GST दिया तेन टाइपस CGST ज़रूरी SGST और IGST CGST ते SGST उस हाल चाल चाल लगदा है जेकर बिजनस दी ट्राजेक्शन इंटरा स्टेट है मतलब स्टेट दे बिच विच पंजाब दी लें दें पंजाब हर्याने दा हर्याने च यूपी दा यूपी ते IGST जड़ा लगदा है जेकर इंटर स्टेट ट्र पर एकोल GST है उदी क्लासिटेशन बेसिकता तिन टाइप ने लेकिन ट्राजेक्शन दे अकॉर्डेंगली हर GST दो हिस्सियां च वांट जन्द है CGST SGST जा IGST ना चो कोई वी होवे कदो कदो in case of purchase of goods and services in case of purchase of any fixed assets or any expenses तहां जड़ा GST लगदा है तिनना दे विच्चों उना दे नाला सी input word यूज कर दे हां एदा मतलब की हुंदा है बिजनसमेन इस जी एस्ट नों पेए कर के आंदा है पेए कर के आंदा है देखन से लग र विच्चों बापस लेना हुंदा है ओके इस करके दा नाम input है कदों-कदों जी एसी पर्चेज जा पर्चेज करने है goods या services दी फिक्स एस्ट जा पी expenses उस तो बाद जी सेल करने है जे बिजनसमेन किसे goods जा सर्विस दी या कोई income हुंदी है तंजडा GST लगदा है ओ दे ना इनपूट और अडजस्ट करने तो बाकी सारा government दे को जाना हुंदा है is it clear एक ब्रीफ दे विच मैं थे तार इना इते discussion की थी ते एक अडजस्टमेंट की में हुंदी है थोड़ जा ब्रीफ ली अपाएं भी देख लिए जड़ा input IGST है या input CGST है या input SGST है या input SGST है तिनना दी सब तो पहला अडजस्टमेंट इनना तिनना दे अपने ही output दे विचो हूं दी है पाव IGST दी output IGST चो अडजस्टमेंट input CGST दी output CGST दे विचो input SGST दी output SGST दे विचो clear जिकरी तिनना दे आउटपुट दे विच सब तो पहला जी दे वारे मैं clarify करना चानना है ओं है CGST तहां IGST जो मैं first वाला सी ओ दे विचो अडजस्ट होएगा ओके clear हो गया एकाल उस्तो बाद इस से तना SGST है आउटपुट SGST चो अडजस्ट करने फिर जिकर हजे इनपूट दे विच होर पैसा रहन दे अडजस्ट होना जड़ा बिजनसमें पे कार चो किया सी ओनूं IGST दे विचो अडजस्ट करने हैं IGST तिनना दे एकसल दे विच कुम दे त्यान रख्यों सेंटर दे विच में इनपॉइंट है IGST दे विच हो इसदा अपना भी इनपूट डजस्ट होना है आउटपूट IGST चो इनपूट CGST वी इनपूट SGST जे कर फेर भी जे कोई बैलन्स IGST दे विच रह जंद है तिननना अडजस्टमेंट करन दो बाद तां पेवल तो गवर्मेंट तां ओ पैसा गवर्मेंट नों दे दिता जानता है किस तरह लगने है आप आज डिसकस करने है एक एक एक्जामपल लगने है आज वेरी वेरी इंपॉर्टन टाइप मैसे सॉमेंट संस है इस बिजनस फ्रॉम पत्याला एंड फालिंगार दा ट्राइक्शन फॉर दा मन्त ओफ जुलाई दो जर उन्नी मैसे स्वियंट संस है बिजनस फर दे बट्याला दे चलता है बिजनस होधा ते जुलाई दो जरॉप मिल्या ट्राइक्शन ने जी आस्टी डिट्स की ने सी जी आस्टी ते एच नई परसंत है IGST दा 18% है, ते जेकर CA's fees with 2.5% each as CGST and SGST, जेकर किसे professional नों fees दे रहे हैं, just like CA ता हो देते होने, conditions दास्तियां पहल नहीं, हर ट्राजेक्शन देना नहीं लिखेगा, ये सारे वास दे common GST दे रेट में, exam देवी चैमें भी दिते हो सकते हैं, question दे end दिते हो सकते हैं, हर एक ट्र ली ट्राजेक्शन, dear student, purchase goods from Masses Amon from Lodhyaana 50,000, Lodhyaana दा Masses Amon है वी, उस तो पंजाह जार दियां गुड्स पर्चेज कीतियां, सब तो पहला से डिसाइड करना हो दाया कि transaction इंट्र स्टेट साफ लग रहे साफ दिकरए सानूं पत्याला सारे नूं पतया पंजाव दे वी चै है, लोज आना भी पंजाव दे वी चै है, इंट्रा स्टेट ट्राजेक्शन है, स्टेट दे वीची ताँषते उत्ते त्यान रखो, cgst, cgst 50-50% लग जैंगे, means जिन् सब्सक्राइब तो मैसेज अमन क्रेडिट राजेक्शन है कैश नहीं दीता गया रह गया हूं जी एस्ट एवी पता है के पर्शेज देना जड़ा इंपूर्ट जी एस्ट लगदा है टोटल मैसेज अमन जो ट्रेडर्ज ने उन अनू अमाउंट जड़ा पेवल है वो 59,000 हो गया गुड्स पर्शेज विद इसी एस्ट एस्ट इच नाइन पासेंट इस इस प्लियर इतिया नरक्यों पर्शेज दें उते इन पूड लगदा है इस मैं पहला दाश चुके हैं ते लगा तर ट्रांजेक्शन आ नहीं है जी मैं हुन सेकिंड ट्रांजेक्शन देखने हैं सेम बिजनस दी हां जी जी एस्ट डेट में एक वरी फिर लिखते सेम ने पर्चेज गुड्स फ्रॉम मैसेज रमन फ्रॉम देली 80,000 मैसेज रमन तो गुड्स पर्चेज की थिया ने एंट्री था सेम है पर्चेज अकाउंट देवी तो मैसेज रमन इस ता कोई प्रॉब्लम नहीं है प्रॉब्लम ओफ अबाउट जी एस्ट क्योंकि बिजनसमें पटी आला दा है फ्रॉम पंजाब मैसेज रमन दिल ली दा है तहां है इंट्रस्टेट ट्रांजेक्शन है थ के इस आई जी एस्ट लगदा है ते आई जी एस्ट रेट सानू सारा नों पता है एटीन परसेंट ओने जिता गया सी असी की था एटी थाउजन दी पर्चेज थे एटीन परसेंट इस तांग देनार एटीन अपॉन हंड़र करके जी एस्ट केल्कुलेट कर लिया 14,400 के इं इंट्र स्टेट ट्रांजक्शन क्लियर इक होरे एट्री 6 जुलाइदी एंट्री हों डिपोजिट C-GST 1000 SGST 1000 IGST 5000 वपारी ने सारे GST, CZ deposit करते सारा नूँ पता है बबारी ज़तों GST पे कर रहे है तो input हों दै input GST बिजनस्मेन ने पे की तेने कड़े कड़े ने input CGST account दैविट input SGST account दैविट input IST account दैविट 1000, 1000 and 5000 total 7000 दी payment करती GST दी जड़ियों ने deposit किती input बुच बिजनस्मेन वे करना पेंद है पर चार्ज की तों कर दैवाच customer तों प्रापत होए output GST दे वीचो 7th July दी entry देखोजी next sold goods to honey traders फगवाडा फगवाडा दैवी पंजाब भी आपाई त्यानाल इस करके इंट्रास्टे ट्रांजेक्शन है CGST ते SGST लगनगे पारिस वार input नहीं लगदा की लगना है output कारण के sale sale दे होते ही लगदा output yes honey traders account दैवी to sale एक नॉर्मल ट्रांजेक्शन है जो दों credit sale हों दी है पर नाल की लगए हूँ GST to output CGST to output SGST because it's a interest rate transaction 30,000 ते होते आसी 9% दोनों तरांदे GST का दे 2700-2700 honey traders नो total amount payable कि ना वन तो receivable amount कि ना वन गया 35,400 विंग गुड़्स विदी CGST and SGST 9% each as a interest rate transaction सारे आनु पता है स्टेट दे वीच दी transaction है इस करके interest rate transaction है next one 10th जलाइ दी sold goods for cash rupees 2000 एक पूरा question चल रहा है हुन 10 जलाइ दी entry दे पहुंच गे cash goods पर sale करती है cash account दे वी to sale journal चे एमे होंदा आम तो औरते जड़ी entry दे विदावट GST पर सानु पता है sale लगी है ताह इस दे ज़ीच लगना है as a output लगना है क्योंकि जदो नई mention के whether it is intra state और intra state ताह एम अन्या जानता है कि transaction intra state as state दे वी ची है किसे भी states होगे एतियान रख्यों हाँ जी output CGST ते output SGST 9% असी calculate किता 2000 दे उते 180 180 साड़ा किया गया है GST ते total जड़ा cash रसी होगे 2360 being goods sold with CGST in SGST 9% each as intra state sale ओके next one 15th जलाई दी sold goods to Lakshmi Trader सूरत सूरत दा है भी घुजराद दा पते आले दा businessman है सूरत वाले नलव पार कर रहे ताह इंटर स्टेट transaction होगी ताह साफ है dear students ये थे की लगना है CGST ते SGST बिलकुल नहीं लगना की लगेगा IGST सेल दे होते हैं की लगना है output IGST येस Lakshmi Trader's account debit credit सेल दी जे एंट्री हम दी Lakshmi Trader's account debit to sales बट GST लगना है to output IGST account असी की की ता 1,050,000 दे होते 18% जो दो calculate की था IGST 27,000 आ गया Lakshmi Trader तो total receivable amount की ना हो गया 1,077,000 being interested sale with 18% IGST clear हो गया students next one printing and stationery purchase रूपीज 500 printing तो stationery purchase कीती है भी GST दे बारे silent है येदा मतलों भी लगाना पहे गा combined दिता वैसी सानू जिनने भी expenses हों देने हो input जिनने भी बारों नहीं है printing and stationery account दे टो cash generally एमें entry करते बट GST लगने ना input लगदे चोदो expenses हों दे तब प्रिंटिंग and stationery business expenses printing and stationery account दे विट 500 input CGST account दे विट input SGST account दे विट 500 ते आसी 9% जे दो calculate 45 45 दोनो GST आगे 2 cash payment किनी कर ले 590 दी जिनना debit होना ही credit being printing and stationery purchased with GST next one 17th July दे एंट्री दे खो दे उपर यालो दे विच professional fees Rs. 5000 pay to CA 15,000 fees pay करते दे बारे 10 यासी starting दे विच दे लिए सी क्वेश्टन जिके 2.5% दोनो GST लगने CGST स्ट ट्राजेक्शन लोगी मनने जा रहा है मतलब interest येस professional fees अकाउंट आविट जिननों CA professional doctor CA कोई भी consultant हो सकते professional fees business ता खर्चा आए इन जारदा 2.5% जा 5,000 5% कटिया 250 आगया हाफ हाफ की हो गया CGST हाफ SGST टे टू कैश पेमेंट की नहीं होगी 5250 बींग fees पे तू CA बहुत जी बहुत GST डिपॉस्टेट दोनो GST वी सी देते जी नेक्स्ट वान सोल्ड गूड्स ओन क्रेडिट टू राहूल ओफ मोगा रूपीस 10,000 मोगे देवी साड़े अपने पंजाबी पाई है था नेशोली साल जड़ा GST लगना की लगना इस्टे त्याना पहला भी एंट्री आ चुकी है 18 10,000 दे उत्यासी 9% कल्कुलेट की था 9% 900 हो गया 900 ही SGST हो गया दोना दा कम्बाइन रूप लगा के ते सेल देना टोटल राहूल और 11,800 11,800 राहूल तोसीर ले रेने जी त्याना रख्यो नेक्स्ट वान 20 जुलाई दी पे टैलीफोन बिल रूपीज 1,000 विद GST 18 पारसेंट हो ने थे कन्फियूजन होजेगा पेपर 18 पारसेंट देता सी होने था एदा मनलब IGST लगना है नो जद तक क्लियर नहीं है का किसे भी खर्चे नो किसे भी इंकम नो किसे भी ट्राइक्शन नो इंट्रास्टेट मनते ने होते IGST नहीं लगता CGST ते SGST लगता है एक क्लियर होना चाहिए खर्चे दिया एंट्री उसी पहला में किते इसी टेलिफोन एक्सपेंसिस अकाउंट आविट इंपूट CGST आविट इंपूट SGST आविट तो कैश असी की किता 18 परसेंट कैल्कूलेट कीता 180 आया 90 की होगा CGST 90 होगा SGST या 99 परसेंट कालो 1000 ते गली कोई है तू कैश पेमेंट करती 1180 क्योंकि कैश ट्राइक्शन है बींग टेलिफोन बिल पेड विद जी एस्ट ओके रिता वे इनिक्लूडिंग जी एस्ट 5900 यस इक त्यांदो से सचो इलेक्रिसिटी एक्सपेंसिस 5000 की में पता लगे कित्थों पता लाग रेने असी 5000 दे उते जे असी 18% जी एस्टी कैलकुलेट करिये ताओ किन आगया 900 आगया ठीक ताँ अद्दा CGST हो गया आद्दा है CGST 450 CGST 450 CGST बाकि ओही तू कैश पेमेंट इलेक्रिसिटी बिल दी पेमेंट करती पेड सेलरी तू स्टाफ रूपिस 15,000 इसे ते कोई GST लगदा बिजनस ना विदिन इट सेल्फ इक घर्चा है स्टाफ मेंबर्स नो सेलरी पेगीती है सेलरी अकाउंड आवी तो कैश अकाउंट जे होंदा ता नहीं वरे ओ मैंशन करदा होंदा है त्यां रख्यो विए सेलरी वेज भएजिछ वेच्च नहीं हिलना है दया जे को हांदा तौ वेशन ही ने करदा है शेलरी इन्भिकाउंड टू कैश बंग सल र काई सेलरी पेट नहीं बन ही सब्सक्राइब इकठी आंदिया जी दिसानों लोड जी में आ देखो इस सारी दी सारी यां कंबाइंड जनल एंट्री ने टोटल बारां उन्हें एक्जाम्स की करना है डियर स्टुडेट जेता सी लैजर पोस्टिंग किती भी कर चुके हुंदे फिर उस हालज सा इना चोग सारे अंदे अका जो तो असी हार एक अकाउंट से जी में पहले चोओ इते देखो 4500 इंपूट CGST फिर 1000 इंपूट CGST इसे तरह जो सारे CGST नों एड किता हो बन गया 6210 ते नाचुरली इंपूट CGST वी 6210 होएगा चाहे तुसी आड करके देख ले फिर असी इंपूट IGST कैलकूएड किता 40400 क हो है जड़ा deposit करवाया सी यस ओधे नारे टोटल इंपूट IGST किना होना है 19400 आउटपूट CGST किना है त्या अन्ना मेरी कल समझो आउटपूट CGST लिगल कर रहे हूं इंपूट ता होगे ती नों आउटपूट CGST सारे आउटपूट CGST यह दे एंट्रीज दे वीचा के उन आउटपूट CGST है क्योंकि ब्राबर ब्राबर चलते ने आउटपूट IGST किना 27000 इस त्रांजेक्शन एथे रिक्वाद एक उस्ताई हजार पर रिता आउटपूट किते निए उनसी न दी आपसे डिस्टमेंट करने हो दिया हर एक इनपूट दी हर एक आउटपूट दे ना पहला मिनों यह दोस्तों कि यह सारे बता लागे सारे इनने ने इन्पूट ते आउटपूट कि थोए ने हर ट्रांजेक्शन दे वीचों जित्थे वीना दे कि एक समराइज डूप हो गया त्यानल सोचो इनपूट सीजी एस्ट इन है 6210 आउटपूट सीजी एस्ट ती तिने जार सासो असी सारा इनपूट ता अभी जिन्ना होंदा होना ता करो सैंटी सो असी रुपे ता हो सकते ने अजिस्ट ता करो अजिस्ट सानु पता है जद चैटिंग ऑफ दी एंट्री तूसरी पहला भी देख सकते हूं मैं वीडियो जिती हम यहांने सो पहला आउटपूट सीजी एस्ट काउं द्रेवी तू इनपूट सीजीस्ट यहां गरना बन्णाने मुट्स खीसटि थे हैं 700 सी पहला इता करो बाक्की किस्च चो होएगा आ इन्पूट SGST 6200 चेन ऐफुट पाउट्पट SGST 2780 3680 आडज़स्ट करो इन्पूट यूदब बिजिनस्टमेंन ने प्याक इतना सी आउट्पट येड़ा कस्ट्मर लो आया ले ये एंट्री सेम बन की होई आउट्पूट CGST आवए तो इन्पूट आउटपुट SGST अगाउंड भी टो इनपुट SGST अगाउंड होन SGST ते CGST जिनना का आउटपुट सी गो तो अडजस्ट होगे बाकी किन्ने करेंगे असी 6210 दे विचो 380 जो तो माइनस करांगे 2430 पे इनपुट CGST रह गया 2430 पे इनपुट SGST रह गया अडजस्ट होन तो एक हुन त्यांच रख्यों माइनस करके पता लगे हुन का लागी IGST दी पहला था इनपुट IGST है जेड़ा सानु सारे नों इंगल पता है 2400 यह आउटपुट IGST 2700 है ता 2400 ता 2400 यह था अडजस्ट होए गया हुन अडजस्टमेंट की शो करनी यहां सी आउटपुट IGST चू आउटपुट IGST काउंट एविट टू इनपुट IGST काउंट इक ता दांगे सी कि 2400 सी एंट्री इस तरह कार लंदे अड़र्ड इकसी कॉम्बाइन एंट्री करती हुन आउटपुट IGST काउंट एविट टोटल स्टाइस आ रहे उस्चों इनपुट IGST कीना सेट आउफ कीता अडजस्ट कीता 2400 इनपुट CGST कीना अडजस्ट कीता 2400 जो इनदा डिफ्रेंस से आया सी इनपुट ते आउटपुट CGST दा डड़ा अडजस्ट होन तो रह गया सी उस्टो बाद इनपुट SGST एकाउंट इनू भी क्रेडिट कर लिया टू इनपुट SGST काउंट 2400 ये भी सेम उन्हें तिन 2400 जो माइनस की ताब बाकी रहें 2740 रुपे 2740 एदी पेमेंट कारदांगे गौर्मन नूं ये आउटपुट कस्टमर्स को लो आया वैसी सारे इनपुट अड़स्ट होन तो बात बाकी सारा पैसा के पैसा चला जाएगा गौर्मन कॉल 2 बैंक एक कॉमाइन एंट्री इस त तो भीना काम नहीं चलना जैनल एंट्री कलियां नहीं चलन वाली हैं ते आन्रट क्यों जोंदा जी एस्टी आया है जैसानू जैनल एंट्री जैश्टी नहीं आया है तो अग्ये शानू लैजर पोस्टिंग जा प्लस जाए तो प्लस तो लेंटी पर जरूरी बहुत है इक गल्दनू सारणू सपस्ट वनी चेंगे जिए कि हुन अकाउंटनसी नार लेटेट साहिं प्लस वांदर या प्लस तुन अकाम बिना जी अस्ट को नहीं चलना वाला है इच एवरी टॉपिक ओफ ऑपक अचांटनसी इ गुण सपास्ट कॉस्ट तया याया बीटिओ फिर होसा नहीं जाएगा तो मस्कान प्लस तो क्रीषट कुछ रोजहां पिर आपको बुक्स नू चाहिए गा जिएगा तो सब यूपिल्ची तो प्रम्हें वाले की मुश्किल है वह असी तोड़के एक नमा अपने सब्जिक्ट नो रूप देखके असान बना वागे नविया वीडियोज नवे कॉंटेंट पहला भी बहुत सारे ने मेरे चैनल जानकारी देखते बहुत कुछ वान वाला है Let's wait for another videos Thank you very much